Welcome back everyone, welcome to civil services study. Economics का टेस्ट लगा लेते हैं एक, भारतीय अर्थव्यवस्था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यह है टेस्ट नंबर 533। इस पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ की यूपीएससी सिविल सर्विसेज की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 533 तक पहुँच सकते हो। 4 अक्टूबर से पहले सभी का रिवीजन कर डालिएगा 2 से 3 बार। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना है कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, भारतीय औद्योगिक विकास बैंक आईडीबीआई को राष्ट्रीय शेयर बाजार का प्रमुख प्रवर्तक यानी प्रमोटर माना जाता है। राष्ट्रीय शेयर बाजार में 49% तक विदेशी निवेश की अनुमति होती है। उनचास प्रतिशत होती है, इक्यावन प्रतिशत होती है, उनचास ही है, करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। तो देखिए, वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में फेरवानी समिति ने राष्ट्रीय शेयर बाजार की स्थापना हेतु संस्तुति की थी और वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में 1992 में भारत सरकार ने भारतीय औद्योगिक विकास बैंक आईडीबीआई को इसकी स्थापना का कार्य सौंपा। इस प्रकार इस बैंक को ही राष्ट्रीय शेयर बाजार का प्रमुख प्रवर्तक यानी प्रमोटर माना जाता है। इसका मुख्यालय है दक्षिणी मुंबई में। क्वेश्चन नंबर 2 है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। देखिए, वर्ष 2005 से बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी के रूप में रूपांतरित हो गया। कंपनियों के पंजीकरण की संख्या की दृष्टि से यह विश्व का नंबर 1 स्टॉक एक्सचेंज है क्या? बिल्कुल है, करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। तो दोनों के दोनों करेक्ट हैं। सन 1875 में स्थापित बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई अपनी स्थापना के 130 वर्षों के बाद 19 अगस्त 2005 से एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी के रूप में जो है रूपांतरित हो गया और इसमें 5000 से भी ज़्यादा भारतीय कंपनियां पंजीकृत हैं। इस दृष्टि से यह विश्व का नंबर 1 स्टॉक एक्सचेंज है। यह दक्षिण एशिया यानी साउथ एशिया का सबसे बड़ा तथा विश्व का तीसरा सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज बन गया है। क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाइए। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट क्या है? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का राष्ट्रीय सूचकांक 100 शेयरों का होता है, जबकि उसका संवेदी शेयर सूचकांक 30 शेयरों का होता है। संवेदी सूचकांक का आधार वर्ष 1978 से लेकर 79 है, 1978 से लेकर 79 है, तो वहीं राष्ट्रीय सूचकांक का आधार वर्ष उन्नीस सौ तिरासी से चौरासी है। देखिए, पहला स्टेटमेंट तो करेक्ट है, क्या दूसरा करेक्ट है या फिर इंटरचेंज होगा, ये यहाँ होगा?
देखिए ऐसे ही सही है, इंटरचेंज करने की आवश्यकता नहीं है, दोनों के दोनों करेक्ट हैं। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए दोनों के दोनों कथन करेक्ट हो गए। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का राष्ट्रीय सूचकांक नेशनल इंडेक्स हंड्रेड शेयरों का होता है, जबकि उसका संवेदी सूचकांक जो है जिसको बोलते हैं सेंसेक्स स्टॉक एक्सचेंज, वो तीस शेयरों का होता है। दूसरा स्टेटमेंट है संवेदी सूचकांक का आधार वर्ष 1978 से 79 है, तो वहीं राष्ट्रीय सूचकांक का आधार वर्ष कितना है, उन्नीस सौ तिरासी चौरासी है। तो दोनों के दोनों करेक्ट हैं, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए संवेदी सूचकांक जो होता है सेंसेक्स, यानी इसकी रचना वर्ष 1986 में की गई थी और माना जाता है कि भारत के प्रत्येक शेयर बाजार की इतनी लंबी अवधि की समीक्षा के लिए संवेदी सूचकांक का इतिहास महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। शेयर बाजार के उतार चढ़ाव को मापने के लिए देश में यह अपने प्रकार का जो है पहला सूचकांक है। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताना है कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है अंकित मूल्य की तुलना में शेयर के बाजार मूल्य के अभाव को बट्टा कहते हैं। अंकित मूल्य की तुलना में शेयर के बाजार के मूल्य आधिक्य को प्रीमियम कहते हैं। करेक्ट है या इंटरचेंज कर दें, बताइए। ऐसे ही करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। देखिए अंकित मूल्य की तुलना में शेयर बाजार के मूल्य के अभाव को कहते हैं बट्टा, और अंकित मूल्य की तुलना में शेयर के बाजार के मूल्य आधिक्य को बोलते हैं प्रीमियम। यदि अंकित मूल्य और बाजार मूल्य बराबर हो तो उसे मूल्यों में समानता या share at par, share at par, share at par कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताना है कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है दीर्घकालीन निवेशक का प्राथमिक उद्देश्य पूंजीगत लाभ अर्जित करना तथा द्वितीयक उद्देश्य लाभांश अर्जित करना है। क्रय लागत की तुलना में विक्रय मूल्य के आधिक्य को पूंजीगत लाभ कहते हैं। बताइए। देखिए दीर्घकालीन निवेशक का प्राथमिक उद्देश्य जो है ना वो लाभांश अर्जित करना है, और जो उसका द्वितीयक उद्देश्य है वो पूंजीगत लाभ अर्जित करना है। अंतर समझ में आ रहा है ना दोनों में? तो गलत है पहला वाला स्टेटमेंट, दूसरा करेक्ट है, तो इसका आंसर हो जाएगा केवल दो, ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए दीर्घकालीन निवेशक का जो प्राथमिक उद्देश्य है वो लाभांश अर्जित करना है तथा द्वितीयक उद्देश्य जो है वो पूंजीगत लाभ अर्जित करना है, इसलिए गलत है पहला स्टेटमेंट। ऐसे निवेशक जो शेयर खरीदने के बाद दो वर्ष तक, कितने वर्ष तक, दो वर्षों तक विक्रय ना करें, दीर्घकालीन निवेशक कहलाते हैं। दीर्घकालीन निवेशक का प्राथमिक उद्देश्य लाभांश अर्जित करना तथा द्वितीयक उद्देश्य पूंजीगत लाभ अर्जित करना है। दीर्घकालीन निवेशकों को कंपनी वरीयता देती है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, जिन सटोरियों को भविष्य में शेयरों के दाम में वृद्धि की आकांक्षा होती है या आशंका होती है उनको तेजड़िया कहते हैं, और जिन सटोरियों को भविष्य में शेयर के दामों में कमी की आशंका होती है या रहती है उनको मंदड़िया कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट है शब्द, तेजड़िया, मंदड़िया, इनको वैसे ही पूछ लेते हैं कि किससे संबंधित हैं, तो शेयर बाजार से संबंध रखते हैं। ये बिल्कुल करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। तो देखिए आशावादी सटोरियो, आशावादी सटोरियो के निवेश आचरण के कारण शेयर बाजार में तेजी आ जाती है, अर्थात अर्थात विनिमय की मात्रा में तेजी के साथ कीमत बढ़ जाती है, अतः इन्हें मार्केट एक्सेलरेटर भी कहा जाता है। आशावादी सटोरिये कौन से हो गए? तेजड़िया हो गए। अब देखिए निराशावादी सटोरियों के निवेश आचरण के कारण बाजार में शेयर की कीमतें गिरने लगती हैं और नए खरीदारों की संख्या भी गिर जाती है, अर्थात विनिमय की मात्रा कम होती है तथा कीमतें भी कम होती हैं। इन्हें इसलिए इन्हें क्या बोलते हैं? मंदड़िया या फिर बाजार मंदक कहते हैं। हैं दोनों सटोरिये, ये तेजड़िया है, ये मंदड़िया है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट एक बार फिर से बताना है कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, भारतीय ओवर द काउंटर शेयर बाजार भारत का पहला ऑनलाइन व्यापार मतलब ऑनलाइन ट्रेड सुविधा से संपन्न एक कंप्यूटरीकृत शेयर बाजार है। भारतीय ओवर द काउंटर शेयर बाजार में मुख्यतः उन कंपनियों को सूचीबद्ध किया गया है जिनकी पूंजी का स्तर 30 लाख रुपए से 25 करोड़ रुपए तक का हो। बिल्कुल 30 से लाख से 25 करोड़ दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं ये। तो देखिए मुंबई में वर्ष 1990 में स्थापित किए गए लघु व मध्यम औद्योगिक इकाइयों के शेयर बाजार के रूप में भारतीय ओवर द काउंटर शेयर बाजार OTCEI भारत का पहला ऑनलाइन व्यापार सुविधा से संपन्न कंप्यूटरीकृत शेयर बाजार है। इसकी शुरुआत अमेरिका के शेयर बाजार नेस्डेक के आधार पर की गई, क्योंकि नेस्डेक का कंप्यूटर नेटवर्क पूरे अमेरिका से जुड़ा हुआ है, जिसके कारण वहाँ की लघु व मध्यम इकाइयों से तुरंत संबंध स्थापित किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। निम्नलिखित कुछ कथन है यहाँ पर किसके बारे में? भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी के संदर्भ में विचार करना है। देखिए सेबी एक संवैधानिक निकाय है, संवैधानिक प्रधानमंत्री सेबी का पदेन अध्यक्ष होता है। सेबी का मुख्यालय दिल्ली में है और इसके क्षेत्रीय कार्यालय कलकत्ता, चेन्नई और मुंबई में स्थापित किए गए हैं। बताइए कौन सा करेक्ट है? इंपॉर्टेंट है प्रश्न, मोस्ट इंपॉर्टेंट है प्रश्न। देखिए सेबी पहली बात तो संवैधानिक निकाय नहीं है, ये एक गैर संवैधानिक निकाय है, मतलब स्टैचुरी बॉडी है। प्रधानमंत्री सेबी का अध्यक्ष थोड़ी होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट वाला, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा नाम निर्देशित व्यक्ति होता है, कोई नॉमिनेटेड।
सेबी का मुख्यालय दिल्ली में थोड़ी है, मुंबई में है। जो इसके क्षेत्रीय कार्यालय हैं वो कलकत्ता, दिल्ली, कलकत्ता, दिल्ली, कलकत्ता, दिल्ली और चेन्नई में, और इसका मुख्यालय मुंबई में है। तो ये तो तीनों के तीनों एब्सोल्यूट नॉनसेंस स्टेटमेंट है। डी है इसका आंसर, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए, सेबी एक गैर संवैधानिक निकाय है, यानी सांविधिक हो गई, स्टैचुरी बॉडी हो गई है, जिसकी स्थापना संसद ने एक कानून के माध्यम से अप्रैल 1988 में की थी और बाद में वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में एक अध्यादेश द्वारा इस संस्था को वैधानिक दर्जा प्रदान कर दिया गया। यानी ये संवैधानिक नहीं है, गैर संवैधानिक अर्थात सांविधिक है। सेबी का प्रबंधन छः सदस्यों की देखरेख में होता है और इसका जो अध्यक्ष होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा कोई नाम निर्देशित मतलब नॉमिनेटेड कोई विशेष योग्यता प्राप्त व्यक्ति होता है, प्रधानमंत्री नहीं होते हैं। सेबी का मुख्यालय मुंबई में है और इसके जो क्षेत्रीय कार्यालय हैं, रीजनल जो कार्यालय हैं वो कलकत्ता, चेन्नई और दिल्ली में है। दिल्ली में इसका मुख्यालय नहीं है, याद रखना ये सारी चीज़ें। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। एक बार फिर से दो स्टेटमेंट है, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। देखिए, पहला स्टेटमेंट है, बढ़ा चढ़ाकर रिटर्न देने का वादा कर निवेशक से, निवेशकों से धन जमा कराने वाली योजनाएँ पूंजी स्कीमें कहलाती हैं। पूंजी स्कीमों से निपटने के लिए संसद ने प्राक्कलन समिति को शक्तियाँ प्रदान की हैं। बिल्कुल बढ़ा चढ़ाकर रिटर्न के रिटर्न का वादा करके निवेशकों से धन लूटने वाली जो योजनाएँ होती हैं वो पूंजी स्कीमें कहलाती हैं। करेक्ट है पहला स्टेटमेंट। और पूंजी स्कीमों से निपटने के लिए संसद ने प्राक्कलन समिति को शक्ति थोड़ी दी है। सेबी किस काम आएगी भाई? सेबी को शक्ति दी है भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड। गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। तो देखिए, पूंजी स्कीमों से निपटने के लिए संसद ने प्रतिभूति कानून संशोधन विधेयक 2014 को पारित करके भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी को शक्तियाँ प्रदान की हैं। और पूंजी स्कीमें यानी बढ़ा चढ़ाकर रिटर्न देने का वादा करके निवेशकों से धन जमा कराने वाली योजनाएँ होती हैं, पूंजी योजनाएँ। अंतिम प्रश्न की तरफ अग्रसर होते हैं। डिपॉजिटरी प्रणाली के कार्यों के संदर्भ में विचार करना है आपको और बताना है कि उपरोक्त में से कौन से कार्य डिपॉजिटरी प्रणाली के हैं या का है। देखिए, प्रतिभूतियों को सुरक्षित रूप से रखने के लिए उनकी जमाएँ स्वीकार करना। दूसरा कार्य है स्वामित्व के हस्तांतरण स्वामित्व के हस्तांतरण के सदस्य के रूप में प्रतिभूतियों की कंप्यूटराइज्ड बही की प्रविष्टि करना। बॉन्ड के रूप में रखी गई प्रतिभूतियों के वितरण को कंप्यूटर पर रखना। सारे के सारे स्टेटमेंट करेक्ट हैं, ये डिपॉजिटरी प्रणाली के कार्य हैं। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी।
तो देखिए, डिपॉजिटरी प्रणाली यानी डिपॉजिटरी सिस्टम एक ऐसी व्यवस्था है जिसके अंतर्गत स्वामित्व संबंधी परिवर्तन इलेक्ट्रॉनिक वही प्रविष्टि अंतरण के द्वारा होता है, यानी इलेक्ट्रॉनिक बुक एंट्री ट्रांसफ़र के द्वारा होता है। इस प्रणाली में प्रतिभूतियों का भौतिक आदान प्रदान नहीं किया जाता और भारत में उन्नीस सौ बयानवे में शेयर घोटाले के बाद ऐसे घोटाले की पुनरावृत्ति को रोकने के लिए एक तकनीकी समिति की सिफारिश पर प्रारंभ में शेयर प्रमाण पत्रों के भौतिक आदान प्रदान विहीन डिपॉजिटरी प्रणाली को अपनाने का निर्णय लिया गया। तो 10 प्रश्न थे इम्पोर्टेंट ये इकोनॉमिक्स के, अच्छे से इसका रिवीजन कर लीजिएगा कम से कम दो बार। धन्यवाद।